कुदरत के करिश्मे कितने और कैसे कैसे, हम और आप यकीन भी नहीं कर पाते और ऐसी चीजें देखने को मिल जाती हैं जिन पर भरोसा करना मुश्किल होता है। जहां सांप के डसने के कई किस्से आपने सुने होंगे, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे डेढ़ इंच लंबे जहरीले सांप की तस्वीर दिखाने जा रहे हैं। लेकिन ये सुनने में अजीबोगरीब है, पर ये सच है। जहां यूपी के अलीगढ़ जिले में एक जहरीले सांप की ऐसी खौफनाक तस्वीर सामने आ रही है, जिसे सांप ने एक से डेढ़ इंच की सांप की खौफनाक तस्वीर आने के बाद अब घोड़ा मालिक भी हैरान है और ग्रामीण भी हैरत अंगेज तस्वीर को देखने के बाद परेशान है। जहां थाना मंडराक के पास गांव सिंघरा में एक जहरीले सांप घोड़े की आंख में घुस गया। घोड़े की आंख में जहरीला सांप को तैरते देख घोड़े के मालिक के होश उड़ गए। घोड़े की आंख में घुसे एक से डेढ़ इंच लंबे सांप को डॉक्टरों ने घोड़े की आंख की सर्जरी कर बाहर निकाला और कांच के जार में एक से डेढ़ इंच लंबे सांप को बंद कर दिया। आपको बता दें कि गांव और शहर में सांप तो सभी ने देखे होंगे, लेकिन अगर कोई आपसे कहे कि सांप घोड़े की आंख में हो तो शायद आप भी यकीन नहीं कर पाएंगे। लेकिन यूपी के अलीगढ़ जिले के थाना मडराक के पास गांव सिंघरा में ऐसा देखने को मिला, जहां पर घोड़े की आंख में लोगों ने सांप तैरते हुए देखा। जहां घोड़ा मालिक भूरा रोज की तरह जब सुबह अपने घोड़े को काम ले जाने से पहले अपने घोड़े की आंख को पानी से साफ कर रहा था तो उसमें उसे एक धागे नुमा सांप अपने घोड़े की आंख में देखा, तो वो घोड़े की आंख में सांप देखकर दंग रह गया। जहरीला सांप घोड़े की आंख में तैरता हुआ देख उसके होश उड़ गए। इसके बाद उसने घोड़े की आंख में जहरीला सांप होने की जानकारी ग्रामीणों को दी और घोड़े की आंख में जहरीला सांप तैरते ही जानकारी मिलते ही ग्रामीणों का हुजूम घोड़े की आंख में सांप देखने के लिए उमड़ पड़ा। जिसके बाद ग्रामीणों ने मौके पर पहुंचकर जब घोड़े की आंख को देखा तो घोड़े की आंख में जहरीला सांप घूम रहा था। इसके बाद गांव में हल्ला हो गया कि भूरा के घोड़े की आंख में सांप तैर रहा है। फिर क्या था, आसपास के गांव तक ये बात आग की तरह फैल गई और साथ ही साथ भूरा भी परेशान था कि इस कीड़े से उसके घोड़े की जान को कोई खतरा तो नहीं होगा। उसने अपने गांव के लोकल डॉक्टर और सरकारी पशु अस्पताल में इलाज के लिए संपर्क किया, जिसके बाद कोई भी कामयाबी भूरा को हाथ नहीं लगी। इसी दौरान वो काफी परेशान भी रहा और गांव के एक व्यक्ति ने अलीगढ़ के वरिष्ठ पशु शल्य चिकित्सक डॉक्टर विराम वार्ष्णेय से संपर्क करने को कहा, जिस पर मालिक भूरा ने डॉक्टर विराम से फोन पर बातचीत की और फिर डॉक्टर वार्ष्णेय ने उन्हें आश्वासन दिया कि वो उसे शल्य चिकित्सा के द्वारा बाहर निकाल देंगे। उसके अगले ही दिन डॉक्टर वार्ष्णेय सिंघरा गांव पहुंचे और घोड़े की आंख में घुसे सांप को निकालने की जानकारी मिलते ही गांव में लोगों की भीड़ जुट गई और साथ ही साथ आपको बता दें कि लोग काफी ज्यादा हैरान थे और सभी लोग देखना चाहते थे कि आंख में से सांप नुमा कीड़े को कैसे निकाला जाता है। जिसके कुछ घंटे बाद ही गांव पहुंचे डॉक्टर विराम ने घोड़े की आंख से शल्य चिकित्सा के द्वारा सांपनुमा कीड़े को सर्जरी करते हुए बाहर निकाल दिया।
ये घोड़े के लिए तकलीफ देह था और कैसे इसको इलाज किया है?
देखिए सर, ऐसा होता है, ये कीड़ा जब आंख में आ जाता है तो ये आंख के पीछे वाली जो कॉर्निया का लेयर होती है उसके बार बार रगड़ खाने से इसमें सफ़ेदी आ जाती है। और अगर अगर ओनर को अगर ये मालूम ना पड़े तो पंद्रह से बीस दिन बाद घोड़ा पूरी तरह से अंधा हो जाता है। इसके इलाज में सिर्फ सर्जरी वाला ही एक इलाज है जिसे हम सर्जरी द्वारा इसे हम करते हैं। वहाँ के पशु मालिक ने मेरे से संपर्क किया और मैं अगले दिन वहाँ गया और एक घोड़े को हल्का सा सेडेशन देते हैं और उसी बीच में एक इंसिजन लगा के उस घोड़े को निकालते हैं। ये इतना ज़्यादा खतरनाक होता है, इसे अंधा भी हो जाता है और इसका ऑपरेशन करना भी बहुत कठिन होता है, क्योंकि हल्की सी गलती जो है पशु को ज़िंदगी भर के लिए अंधा कर सकती है।
इससे इस तरह की दिक्कत आती है क्या है?
जी जी ये जो है मच्छर के काटने से होता है। लोग ध्यान नहीं देते हैं गाँव में, और बच इन्हें बचाने बचाने का तरीका भी यही होता है कि अगर पशु से पशु को अगर लोग अपने ध्यान से रखें, मच्छरदानी वगैरह लगाएं, समय समय पर थोड़ा नीम का तेल या इसका तेल लगाएं ताकि मच्छर इससे पास नहीं आते हैं, तो इस तरह हम बीमारी से हम बच सकते हैं।
इस बीमारी को क्या कहते हैं और इस कीड़े का क्या नाम है?
इस बीमारी को हमारी डॉक्टरी भाषा में इक्वाइन ऑक्यूलर सिटेरोसिस कहा जाता है और इस कीड़े को हम सिटेरिया वॉर्म बोलते हैं।
अब क्या स्थिति है, किस तरीके से इसका इलाज किया है,
देखिए, इलाज तो जो है सर्जरी द्वारा ही करते हैं और मैं आपको दिखा दूं कि देखिए हम जो है इसे हमने अपने इसमें कैद कर लिया है, जैसा कि आपको ये दिख रहा होगा, है ना। तो ये काफ़ी खतरनाक होता है, छोटा सा कीड़ा होता है लेकिन काफ़ी खतरनाक होता है।
अब क्या स्थिति है,
स्थिति यह है कि अभी more than fifty five percent जो है उसे आराम मिल चुका है और इस तरह की समस्या जो है लगभग एक महीने से दो महीने के बीच में पूरी तरह से सही हो जाती है। अगर अगर किसान जागरूक है तो जितना जल्दी अगर आसपास नज़दीक में जो भी उनके पशु चिकित्सालय या पशु चिकित्सक हो उनसे संपर्क करें, जितना जल्दी होगा उतनी जल्दी ये सही होगा।
कितने घोड़ों में इस तरह की बीमारी हो सकती है?
देखिए, ये चीज़ बड़ी रेयरली मिलती है, घोड़ों में अक्सर ये देखा जाता है क्योंकि ये काफ़ी ससेप्टेबल होते हैं इस चीज़ के लिए। बाकी अन्य जानवर में भी ये मिलता है, लेकिन घोड़ों में अक्सर ये चीज़ यहाँ पर एरिया में देखने को मिलता है।